हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। Welcome to the amazing platform of PhysicsWallah। मेरा नाम है ओमर। आप देखना शुरू कर चुके हैं एक प्यारी खूबसूरत सी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की सीरीज, जहां पर हम 10 मिनट में एक अच्छा सा कॉन्सेप्ट सीखते हैं। अगर आप नहीं फॉलो कर रहे हैं तो भैया जी ये प्लेलिस्ट आपके सामने दिख रही है, इसको जाकर के देखिएगा, आपके क्वेश्चंस बनने लग जाएंगे। सारे सब टॉपिक्स अच्छे तरीके से यहां पर एक्सप्लेन किए जा रहे हैं विथ PYQs। ठीक है जी, आज हम कुछ चर्चा करेंगे। कंसंट्रेटेड ओर मान लीजिए आपके पास बन चुका है, अब मुझे कंसंट्रेटेड ओर से क्या बनाना है, मेटल बनाना है। तो हम क्या करते हैं भैया, कंसंट्रेटेड ओर की करा देंगे calcination या Roasting, और मैं चर्चा आज इसी पर करूंगा। अक्सर बच्चे पेपर में यही नहीं ढूंढ पा रहे कब calcination है और कब Roasting है, यहां ढंग से सिखाया जाएगा, आप इत्मीनान से सीखिएगा। ठीक है जी, अगली चीज क्या है कि भैया देखो, जब कंसंट्रेटेड ओर था उसकी calcination या Roasting करा दी गई तो वो मेटल का ऑक्साइड बन जाता है। जब मेटल का ऑक्साइड बन जाए तो इसका रिडक्शन करा करके हम आराम से मेटल बना सकते हैं। तो यहां पर कुछ ऐसा है कि हमारे पास ओर कंसंट्रेटेड था, हमने calcination कराई या Roasting करा दी, इसके बाद भैया मेटल ऑक्साइड बन गया और इसका रिडक्शन प्रोसेस करा करके हमने मेटल बना लिया। लेकिन प्रश्न यह है कि calcination क्या है और Roasting क्या है। तो चलिए देखते हैं। नाम से वैसे बहुत कुछ मतलब निकल के आ रहा है। रोस्ट करने का मतलब क्या होता है, चीजें रोस्ट की जाती हैं ऑक्सीजन के प्रेजेंस में। हमारे घर में Roasting जो चलती है वो वाली क्या होती है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में। और calcination में जस्ट सिंपल सा हीट करना है, वो भी देख करके पता चल जाता है कैसे, बताता हूं। आपके सामने प्रस्तुत है कैल्शियम कार्बोनेट। अब एक बात बताइए, क्या यहां पर ऑक्सीजन है या बाहर से ऑक्सीजन लेने की जरूरत है? तो आप कहेंगे अरे यहां पर तो ऑक्सीजन है, इसका मतलब बाहर से ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है। तो भैया सिंपल सा इसको हीट करा दीजिए, तो ये हो गया कैल्शियम कार्बोनेट का calcination. जब हीट होगा तो कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा और CO2 gas जो है गैस के फॉर्म में निकलकर हाँ परलोक से धार जाएगा, निकल जाएगा। अगली चीज देखें, Roasting के अंदर देखो भैया ये सल्फाइड ओर होंगे। तो जो सल्फाइड है उसमें क्या ऑक्सीजन प्रेजेंट है? नहीं है। इसका मतलब बाहर से ऑक्सीजन लेना पड़ेगा तभी तो मेटल ऑक्साइड बन पाएगा। क्लियर है जी? Yes sir. अब ये बर्न होगा तो क्या होगा, जब कॉपर ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न होता है, जलता है, तो ये बनाता है Cu2O, और जब सल्फर जलता है तो बनाता है SO2 gas. ये भी भैया ऊपर की तरफ ही भागेंगे। क्लियर है? इसी तरीके से जिंक सल्फाइड लिया, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न करेंगे, जिंक जब बर्न होगा, जलेगा, तो जिंक ऑक्साइड बनाएगा और सल्फर जलेगा तो SO2 gas बनाएगा। इतनी बात क्लियर है? Yes sir. अगली चीज देखें, Fe2O3.3H2O, तो ये 3H2O क्या है? वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। आपके क्रिस्टल के अंदर ये वाटर प्रेजेंट है, है ना। अगर ये प्रेजेंट है तो हम हीट करें तो क्या होगा, ये वाटर वेपर बनेगा और उड़ जाएगा। तो आपके पास क्या प्रेजेंट मिला, Fe2O3 plus, यहां पर मिल जाएगा 3 टाइम H2O, और H2O यहां पर वेपर के फॉर्म में उड़ेगा, है ना। क्या यहां पर कहीं से ऑक्सीजन की जरूरत नजर आ रही है? अरे नहीं सर, यहां ऑक्सीजन पहले से है, इसका मतलब हमें ऑक्सीजन नहीं चाहिए। क्लियर है जी?
अब आइए यहां पर, समटाइम्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जान लीजिएगा, इसको ध्यान से पढ़ लीजिए। Sometimes roasting may not bring about complete oxidation, उसका इकलौता एग्जांपल ये है। यहां पर हम क्या कर रहे हैं, बर्न करा रहे हैं, तो जिंक भी ऑक्सीजन पकड़ करके जा रहा है, सल्फर भी बर्न होकर के जा रहा है, लेकिन जब हम CuFeS2 लेते हैं, जब हम CuFeS2 लेते हैं और इसको बर्न कराते हैं तो आयरन जो है वो अपना ऑक्साइड बना लेता है, सल्फर भी बर्न होकर के अपना ऑक्साइड बना लेता है, लेकिन कॉपर का ऑक्साइड बहुत इजीली नहीं बनता, तो यहां पर Cu2S बन जाता है। ये वाला पार्ट प्रेजेंट रहता है इस तरीके से। अब हाँ, इसको बर्न करोगे तो दोबारा ये वाला प्रोसेस हो जाएगा, लेकिन पहली बार जब बर्निंग हुई तो भैया ये बन जाएगा। क्लियर? यही लिखा है कि कंप्लीट ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता, ये नहीं बर्न हो पाता। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में आता है। अगली चीज सुनिए, ये है भैया हमारा ZnCO3, इनके नाम आपको आने चाहिए, ठीक है जी। ZnCO3 को अगर हमने हीट किया, सेम कहानी यहां पर भी है बतानी, ZnO बनेगा और CO2 gas भग लेगा भैया। अगला सुनिएगा, FeCO3 को अगर हमने हीट किया, इसको सिडेराइट कहते हैं, शायद याद होगा आपको, ठीक है जी। यहां पर क्या बन जाएगा, FeO प्लस CO2। जिस जिन बच्चों को नाम ना याद हो रहा हो और का, उसके लिए मैं लिंक डला दूंगा, लिंक में जाकर क्लिक करिए और को याद करिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगली चीज सुनिएगा, ये अक्सर बच्चों को याद नहीं होता कि डोलोमाइट, डोलोमाइट को याद करने का तरीका ये है, देखो डो लिखा है, दो, दो हिंदी में दो का मतलब क्या होता है, दो लोग, है ना भैया, दो। तो देखिएगा दो क्या हम कर रहे हैं, इस तरीके से सॉल्ट्स को हीट कर रहे हैं। तो पहली बात ये याद होगा। दूसरा चीज, ये दो जो होगा वो ग्रुप टू को याद कराएगा। किसको याद कराएगा, ग्रुप टू। और ग्रुप टू में कौन कौन प्रेजेंट है भैया जी, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम प्रेजेंट है। तो इस तरीके से हिंट आपको मिल जाएगा ऑप्शन के अंदर, है ना। तो आपको कैल्शियम एंड मैग्नीशियम आपकी खोपड़ी में आ जाएगा। इनके कार्बोनेट अगर आप हीट करोगे तो कैल्शियम कार्बोनेट तो भैया CaO देगा, मैग्नीशियम कार्बोनेट MgO देगा, और CO2 तो दोनों जगह से निकलकर भाग लेगा, ठीक है जी। ओके जी, अगला देख लेते हैं। अब देखिए भैया Roasting उनकी, मान लीजिए Roasting आपने क्या करा, कॉपर सल्फाइड की Roasting करी या जिंक सल्फाइड की Roasting करी, और Roasting करते वक्त आप क्या करते हो, इंप्योरिटी को वेपर बना करके उड़ा देते हो। आप एक्चुअली कर क्या रहे हो, जैसे मान लीजिए आपके पास इंप्योरिटी है आर्सेनिक का, तो आपने सामने से Roasting के अंदर ऑक्सीजन दे दिया, आर्सेनिक ने ऑक्सीजन के साथ रिश्ते बनाए और इनका बन गया क्या भैया, बन गया As2O5 नाम का, As2O5 नाम का एक बन गया भैया जी यहां पर ऑक्साइड, जो कि वेपराइज हो गया बहुत ही आराम से, तो वो भग लेगा। तो इस तरीके से आप इंप्योरिटी भी हटाते जाते हो Roasting करते हुए। आर्सेनिक भग गया। अगर हम एंटीमनी की बात करें तो यही काम एंटीमनी भी करने आता है, या तो Sb2O3 टाइप बनाएगा या तो वो Sb2O5 टाइप बना करके उड़ लेगा। क्लियर जी। अगला सल्फर है, तो अगर सल्फर एज क्या है, इंप्योरिटी प्रेजेंट है और ऑक्सीजन वहां पर होगा तो SO2 गैस बनेगा, इसमें कोई शक संदेह नहीं है। फास्फोरस है तो P यहां पर क्या होगा, ऑक्सीजन के साथ P4O10 नाम का भैया गैस बना करके उड़ जाएगा। तो हम क्या बोलेंगे कि Roasting के वक्त जो हमारी इंप्योरिटीज होती हैं वो अपने रिस्पेक्टिव ऑक्साइड में जाती हैं और वो भैया वोलेटाइल हैं।
तुरंत छोड़ के भाग जाएंगी। मामला क्लियर है क्या? यस सर। अगली चीज सुने, यहां पर इंप्योरिटी यहां पर क्या लिखा गया है समझिएगा, ये मैं बताता हूं थोड़ा सा, ये ग्रुप टू वाली कहानी आप खुद नोट डाउन कर लीजिएगा। समझा दिया गया है कि दो का मतलब क्या है और कैसे याद करना, तरीका क्या है उसका, ठीक है। आप समझिए, आप जिसका calcination करा रहे हैं, अगर मान लीजिए हमारे पास कैल्शियम कार्बोनेट है और उसमें इंप्योरिटी कैसी प्रेजेंट है, ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है, तो ऑर्गेनिक मैटर क्या होता है, थोड़ा सा हीट पाएगा, ऑर्गेनिक मैटर निकल के भाग जाएगा गैस के फॉर्म में, तो इस तरीके से ऑर्गेनिक मैटर भी हटा दिया जाता है। अब सुनिए, ये जो नीचे मैं तीन पॉइंट्स लिखूंगा, ये तीनों पॉइंट्स जो होंगे वो दोनों से रिलेटेड हैं। पहली चीज क्या लिखी गई, पहली चीज लिखी गई भैया ये, तो देखिएगा रिवर्बरेटरी फर्नेस के अंदर calcination किया जाता है और Roasting भी रिवर्बरेटरी फर्नेस के अंदर किया जाता है। जब हम ओपन करके फर्नेस कराते हैं तो Roasting होती है, बंद करके कराते हैं तो calcination होती है। बंद करेंगे तो ऑक्सीजन टच में नहीं आएगा। क्लियर जी। अगली चीज सुने, यहां पर बोला गया calcination के अंदर भी क्या है, रिमूवल ऑफ वॉलेटाइल इंप्योरिटीज। अभी बताया ना, ये भग जाएगा, यहां पर देखिएगा, ठीक, यहां वाटर प्रेजेंट था वो भी वोलेटाइल था, वो भी भाग जाएगा, है ना। ये भी बात समझ में आ गई। सेम कहानी यहां पर भी है, यहां से भी निकल जाएगी, है ना। अगली चीज क्या है, ये भैया कभी कभी पूछा जाता है, और बिकम्स पोरस। यस, दोनों में ही और पोरस होगा। अरे भाई एक बात समझो, अगर मान लीजिए ये और है, अब हर जगह आप कहीं ना कहीं गैस वैस बना के उड़ा रहे हो, तो होगा क्या, गैस निकलेगी यहां से, या आपके ओर में से अगर गैस निकलेगी, जिस जगह से निकलती जाएगी वहां पर क्या होगा, छिद्र बन जाएंगे, पोर बन जाएंगे, इस वजह से वो पोरस बोला जा रहा है। मामला क्लियर है? यस सर क्लियर है। याद रहेगा? जी सर याद रहेगा। अगली चीज देखते हैं, अगली चीज देखते हैं मेरे भाई, अगला क्या है, अगली बहुत शानदार चीज है, पेपर में यह बहुत पूछा जा रहा है, self reduction in roasting. Roasting कराते वक्त सेल्फ रिडक्शन होता है, वो खुद को ही रिड्यूस करा लेते हैं। और वो कौन कौन से लोग हैं, अरे पब में क्यों हंगामा हो गया, पब में क्यों हंगामा हो गया, क्योंकि वहां पर भैया आप क्या करते हो, पब में जाते हो, है ना, दो चार पैक ज्यादा चढ़ा ले, अगर दो चार पैक ज्यादा चढ़ गए तो आप क्या हो जाते हैं, सेल्फ रिड्यूस हो जाते हैं, अपने आप को खत्म कर लेते हैं भाई। सोचने की क्षमता वहां हो गई खत्म। अगर सोचने की क्षमता हो गई खत्म तो भैया निश्चित रूप से वहां क्या होगा, सेल्फ रिडक्शन। हाँ, देख करके तुम्हें क्या बोलेंगे, ये आदमी बावला हो गया है, इसने खुद को रिड्यूस करा लिया है। कौन कौन से लोग हैं, पब में क्यों हंगामा हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो मैं ज्वाला ओपी लिख दूं, ज्वाला ओपी लिख दूं, खोपड़ी में याद रहेगा, खोपड़ी आपकी स्वीकार कर लेगी भैया, ज्वाला ओपी कॉन्सेप्ट भैया याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आइए आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। पहली लाइन क्या है, the reduction in which species reacts with itself to form new species. खुद को खुद के साथ कुछ ना कुछ कैसा कर देंगे, एक नई स्पीसीज बन जाएंगे। अभी बता देता हूं, जैसे कि देखिएगा हमारे पास था कॉपर सल्फाइड, हमने O2 के साथ बर्न कराया था, तो आपको पता होगा कि भैया SO2 गैस निकला था, और SO2 गैस के साथ साथ कॉपर का निकला ऑक्साइड, कॉपर का क्या निकला, ऑक्साइड, सल्फाइड लिख दिया है मैंने, ये हो जाएगा ऑक्साइड, ठीक है।
ऑक्साइड। अभी जो कॉपर का ऑक्साइड निकला वो अभी वहां जो प्रेजेंट थे और कॉपर सल्फाइड उनके साथ ही रिएक्शन कर लेगा। सुनना सुनना, हमारे पास मान लो कॉपर सल्फाइड था, उसमें से हमने 25% क्या करा दिया, बर्न कराया। जब बर्न कराया तो हमारे पास मिल गया कॉपर ऑक्साइड। जो 75% प्रेजेंट कॉपर क्या प्रेजेंट थे, सल्फाइड, उनका आपस में हो जाएगा रिएक्शन। तो ये दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे तो कॉपर मिलेगा अलग और सल्फर यहां से ऑक्सीजन उठा करके SO2 gas के फॉर्म में उड़ जाएगा। तो इस तरीके से आपने क्या करा भैया, जो कॉपर ऑक्साइड था उसको यही रिड्यूस कर लिया और क्या बना दिया, कॉपर बना दिया। समझ में आया? तो रिडक्शन का प्रोसेस अलग से नहीं करना पड़ा। ये भाई साहब खुद को बर्न करके ये बनाते हैं, फिर ये आपस में इटसेल्फ रिएक्शन करके एक न्यू स्पीसीज बना लेते हैं और ये साफ सुथरा मिल जाएगा यहां पर। लेकिन होता कुछ ऐसा है कि जो आपका कॉपर मिलेगा ना, कॉपर मिलेगा, क्योंकि वहां से SO2 gas निकलती, तो पहली बात तो ये जो कॉपर मिलेगा वो कैसा हो जाएगा भैया, पोरस हो जाएगा, पहली चीज। दूसरा, जब कॉपर यहां पे बन रहा है तो वहां पर क्या होगा, जो यहां से SO2 gas निकलती है वो SO2 gas इसके ऊपर आकर के चिपक जाती है, है ना, कुछ ऐसा हो जाता है, मतलब एक्चुअली ना फूल जाता है, ऐसे ऐसे फूल जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं, ब्लिस्टर्ड बोलते हैं। तो इसको कहते हैं ब्लिस्टर्ड कॉपर, ठीक है। ये जो फूला हुआ रहता है, एक तो भैया पोरस बना, दूसरा उसके ऊपर आके SO2 gas चिपका है, तो उसको कहते हैं ब्लिस्टर्ड कॉपर। क्लियर है जी? ये लाइन पढ़िए, ये लाइन पढ़िए, बर्दाश्त करिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है, ब्लिस्टर कॉपर कहते हैं। ये पूछा गया है भैया पेपर में, दोबारा सुन ले। Copper having blisters of SO2, blister वही जो थोड़ा सा फूल जाता है ना, उसी को बोला जाता है। Blisters of SO2 gas on its surface is called as blister copper. अगली चीज सुने, अगर इसी तरीके से हम HgS को बर्न कराएंगे तो SO2 gas भैया भाग जाएगा और Hg का अपना ऑक्साइड होगा जो कि अपने ही सल्फाइड के साथ थोड़ा माथा पच्ची करेगा और क्या बन जाएगा भैया, SO2 gas बनेगा और Hg निकल करके बाहर आ जाएगा। अगली चीज सुनी, यही कहानी लेड के साथ लगानी, क्योंकि हमने क्या बताया, कॉपर, Hg और लेड, यही ये कार्यक्रम कर सकते हैं, बाकी ये क्षमता और किसी को प्राप्त नहीं है जी। समझ में बात आ गई? केवल यही तीन लोग हैं जो ये तांडव मचा सकते हैं, बाकी कोई अपने आप को सेल्फ रिड्यूस नहीं करा सकता। इस वजह से बड़ा सस्ता कार्यक्रम। एक चीज और बताऊं, जो यहां से SO2 gas निकलती है उसको हम क्या करते हैं, ऑक्सीडाइज करते हैं, आगे चल के पढ़ाया जाता है। ऑक्सीडाइज करके SO3 gas बन जाती है। यहां पर आपने पढ़ा होगा V2O5 की प्रेजेंस रहती है, ऑक्सीजन रहता है। फिर हम इसमें पानी मिला लेते हैं और वो H2SO4 बना देता है। तो इंडस्ट्रियली H2SO4 बनाने का काम इस तरीके से आता है। देख रहे हो, एक काम शुरू करते हो तो कोई चीज वेस्ट नहीं जाती, इकट्ठा किया उससे ये बना लिया। ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ रहा हूं, इसका जवाब मैं चेक करूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। प्लेलिस्ट को फॉलो करते रहिए, आपके नंबर बढ़ते रहेंगे। Bye bye, take care.